21 साल बाद देश के लिए एक सुनहरा पल आया है। Miss Universe 2021 का खिताब देश की बेटी हरनाज संधू को मिला है। इस खिताब के लिए हरनाज संधू ने 80 देशों के कॉम्पिटिटरों को पीछे छोड़ते हुए खिताब अपने नाम किया। चलिए अब जानते हैं कि कौन है ये आखिर हरनाज संधू। चंडीगढ़ की रहने वाली सिख परिवार में जन्म हुआ। हरनाज ने अपने टीनेज के दिनों में ही ब्यूटी पेजेंट के हर मंच पर हिस्सा लेना शुरू कर दिया। 2017 में हरनाज ने मिस चंडीगढ़ का खिताब जीता था। हरनाज संधू का पूरा परिवार मोहाली में रहता है और यहाँ तक कि उन्होंने एक्टिंग की दुनिया में भी अपना पाँव रख दिया है। पंजाबी की दो मूवी में काम भी किया है, एक है पाउबारा और दूसरा है बाईजी कुटुंगे की शूटिंग कर भी चुकी है।
इनके अलावा
और भी शौक़ रखती है, जैसे कि स्विमिंग का, हॉर्स राइडिंग का, डांसिंग, एक्टिंग, ये सभी वह करना और भी ज़्यादा पसंद करती है। जीत के बाद मिस यूनिवर्स बनी हरनाज इतना इमोशन हो गई कि उनके आंखों में आंसू तक आ गए। आखिर क्यों ना आते, ये जो खिताब है भारत ने इससे पहले दो बार ही तो जीता था। एक बार सुष्मिता सेन 1994 और इसके बाद साल 2000 में लारा दत्ता मिस यूनिवर्स बनी थी। अब 21 साल बाद हरनाज ने ये ताज अपने नाम कर लिया।
इससे पहले।
पहले भी मिस इंडिया 2019 इवेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और वहां पर टॉप 12 तक अपनी जगह बना पाई। अब हम जानेंगे आखिर वो कौन सा जवाब था जो देने के बाद टॉप थ्री में वो विजेता बन गई। उनसे पूछा गया, दबाव का सामना कर रही अभी की महिलाओं को आप क्या सलाह देना चाहेंगी? तो उन्होंने इस पर बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि आपको ये मानना होगा कि आप अद्वितीय हैं और यही आपको खूबसूरत बनाती है। बाहर आए, अपने लिए बोलना सीखें, क्योंकि आप अपने जीवन के नेता हैं। आपको किसी पर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। मुझे भी अपने ऊपर विश्वास था, इसीलिए मैं यहाँ तक पहुँची। आपका क्या विचार है हरनाज संधू के बारे में? आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।